हाई नमश्का सेटेनीवस 100 मैं आपका स्वागत है मैं आपके साथ आशा मुष्णा मैं आपको बता दू एक मामला सामने आता है दहेज का मामला सामने आता है जहां पर सोचे कुछ चंद पैसों के लिए दो लाख रुपए के लिए एक मा को उनके बच्चों से चीन लिया जा आप माएं किया हुआ था मैं इसकी साधी की जी अमट शादी की दो साल पहला सा देकिस दू हैे मेरे पादी जा अउरा एक दम से आप यहां जाने लगी इसके हाल अभी अपेल के शीजी कर दी है इसको कहाना निए इदे इसका खाना गिनते का इए कितनी रोटी आप हाति है औ पैसे मांगते हैं मुझे सा दो लाग रुपय इया है डॉसे मांगते हैं को मेरे नइ कर्दिया यह कोई करों suffolز नइ सी हाद कर देखा अगर खुझ मई जो कितने बच्चेवागदभा दो क्यों कर क्यों करते हैं अमद्हेत की ऐसे दिए खले के लिए कर्ते हैं देजश के लिए कई ऐसे पहले आपने पू err कि इसाथ के आप कोई 割्डव सब मेरे सब कुछ है मारब सब कुछ और आप कहते तो दुनिया वर्किंदी गालियां बगते हैं जिसका जवाब नहीं है मेरे पास तुनिया गालियां बगता है गंदी गंदी मुझे तो मतलब सिफ एक दहेच के लिए पैसो के लिए आपके रोटियां तक गिरी जाती है हाँ जी कहती है चार चार रोटियां खाती है इतनी रोटियां खाती है कभी मेरी बेटी को ढंके कपड़े लगते में कुनाए इसके लड़किया इसको मारती है तर पर आयते ना तो लड़ने के लिए तयार हो गएते हमसे तो मतलब बच्चे कहा है आपके एक लड़की मेरे प मतलब लड़के से कोई लगाव नश्रयाव है उन्होंने अपने पास रख रखा और एक लड़की आपकी है वो लड़की ही पर आपके पास हम उसको कभी फोन रख लें के slang कोई पूछ्था नहीं को फॉण है मेंने से कितने सालों से आप ऐसे रूरी है मतलब कितने सालों से आपको ऐसे परतारिक कर रहे हैं मैरे महारते आपको इन तुल नब चाश कर लड़ता है नचार कि यह निकरती वो निकरती यह दन दाड़ां这 कुछ नहीं लाई तो अपने घर से मतलब एक तरीके सब आप लोग को यह बोलते हैं कि घर का काम नहीं करती है इस वज़े से वो लुग आपको मारती पिर तो दहज ली के नहीं है यह तो शादे से पहले आप लोग उन्हें को यह से खोज बिज नहीं के थी कि लड़की की डि मेरी ममी नहीं मांग खेका है अब अज पर लेकर फिर भी ओ कहते कि अपनी ममी से कुछ ले कि आं याऔर लोग नहीं हम लुटार्या जो ए्मुटा हो इस टूट गया अब जги आपको मेरे प्लवल में रहते हैं कि अज़ कुछे वाग करता हूँ और तूट गया प्लवल में रहते हैं कितने बच्चे आपके मेरे चार वे तीन बेटी हैं दो बेटे हैं मेरे जिसमे सब्धे का लाग है कि कह सकता कही की बड़ी है तो यह भी ढल लग रहा हो कि बड़ी बेटी के साथ ऐसा वह तो छोटी ऑग साथ ना हो जाए tip कर दें तो मैं बिलकूल नहीं दो प्लबल जैंदीपुरा पलबल जैंदीपुरा अच्छा तो कुछ नहीं कि आप लोग कुछ पा रहे हैं जो भी बात है वो बिलकुल सच नेरे घर पे दो तिन वार आया है वो लड़ा जगड़ा कर गए पलबल में भी कही जने मिल जाएंगे लड़ते हैं मार पीट करते हैं में गन्दी गालीयां वकते हैं किसी से छुपा नहीं है मेरा सच के मैं क्या सच बोल रहे हैं क्या नाम है लड़की क्या नाम है मानव मानव न पूरा नाम है मानवी है ये भी पलवल में ही रहते हैं दिल्ली सदर बजार में रहते हैं और आप लोग पलवल में रहते हैं तो शादी आपने कहां की थी इनकी फईदाबाद से करी थी फईदाबाद से की थी अच्छा देख सकते हैं ये पलवल का मामला है जो कि अभी सामने है लड़का बताया जा या फिर वो दहेज लेके अपनी मा के घर से नहीं आई है सोचे ये गंबी रारों पर कुछ अभी दहेज के लोग भी और भी है यहां पर इस दुनिया में और अच्छा एक बापत है आपके हस्बंड वगरा नहीं है मेरे हस्बंड नहीं हो मर से अलगी रहते हैं अच्छा मेर और बहुत हैं नहीं शादी के ब्रोद भी थे हैं क्योंकि इनकी साथ वासने सब में दवाओ बनाया में नंदवन ने तो इसाथी कैसे करके हो गई मेरे हस्बंड ने मना किया था मत कर साथी पिर भी अमने किसी करन साथी हो यह देख सकते हैं यह पलवल का मामला है और हमारते पीटते हैं तो ऐसी देख सकते हैं यह नाएम आरोप लगा रहा हैं तो अगे आपको बतादू ड़ह content ना बता रहे हैं मानम बता है ना जो की दिल्ली सदर में रहता में उनकी फामली पर आरोप लगा रहे हैं अगर वो भी अपनी बात रखना चाहते हैं तो City News 100 के पेज़ पर रख सकते हैं आपको एक नमबर बता रहे हैं उस पर आप डायल करके इससे बात कर सकते हैं 9871135872 इस नमबर पर आप कॉल कर सकते हैं और अपना जो भी पक्ष है या फिर जो भी सच है इन्होंने क्या बताया है क्या जूट है क्या सच है क्योंकि इन्होंने अपना पक्ष रखा है अगर आप अपना पक्ष रखना चाहते हैं तो जरूर वैलकम है City News 100 के पेज़ पेज करने के अवशक्ता है क्योंकि मा बेटी हैं बटक रही हैं दर दर बटक रही हैं बताया जा रहां है कि कई बार चक्कर लगा चक्कर पुलिस पशासन के लेकिन अभी तो कोई कारवाही है इनके को सुनवाई नहीं के गयी है तो प्लिस Benn को ब्श पेज़ पिस पें का